हलो फ्रेंट्स जान गाल्सवर्थी का अगला ड्रामा लायल्टीज की समरी पढ़ते हैं नाटक की सुरुवात मिस्टर चार्ल्स विंसर के कोर्ट में होती है यह घर निव मार्केट रेसिंग सेंटर के पास इस्तित है विंसर के मित्र लार्ड, सेंट अर्थ, जनरल, कैनिच, मेजर कैलफोर्ड, कैप्टन रोनाल्ड डैंसी, फर्डिनन्ड, दी लिविस, एंड मिस्ट मार्गेरेट और में उसके साथ रहते हैं विंसर एक लंबा और 30 साल का ब्यक्ति है, उसकी पत्नी 35 साल की एक सुंदर इस्त्री है, लार्ड सेंट, आर्थ हैंड, एक टिपकल इंग्लिस मैन है जनरल कैनिच, एक स्लिम, 60 साल का ब्यक्ति है, वह हल्दी है, उसको रेसिंग का सौख है, वह रेसिंग और एकल का लाता है दी लेविस एक जीव है, उसने दो रेस जीती है, क्रिश्चियन उसको पसंद नहीं, परन्त लेडी अडेला ने उसको अपने यहां बुलाया है साद के साइड से 150 में, उसने रेस तो सिंग जाने के लिए तयार है, उसन काता है कि excited financial problem में है, फिर भी वह साधी करने की सोच रहा है मॉबल उसको बहुत प्रेम करती है, उनके घार दिल लेविस आता है, दिल लेविस विंसर से काता है कि उसके तक्ये के नीचे से 100 डालर गायब हो गए है, वह बताता है कि वह वातरूम गया था, 15 मिनिट के लिए उसने बताया कि उसने रुपए एक बुकी केंट मैं से लिए ह अपनी घोड़ी के बदले, उसको गुस्ता आता है कि उसके घर में चोरी हुई है, विंसर कहता है कि चोर जरूर बालकनी से आया होगा, जब दिल लेविस बातरूम में था, विंसर पोलिस को बताना चाहता है कि उसकी पतनी पोलिस को फोन मिलाती है, ट्रीजर जो की रसोई उसको बुलाया जाता है, वह बचपन से घर में रह रहा है, विंसर उस पर विश्वास करता है, दिल लेविस ट्रीजर पर शक करता है, ट्रीजर कहता है कि पूरे घर में तलासी ली जाए, परन्त विंसर मना कर देता है, लेडी अडेला जेनरल कैनिच को सूचना देती है, वह कमरे की उचाई की बारे में पूछता है, टेजर बताता है कि टेरस से बालकनी 23 फिट है, वह बताता है कि एक सीड़ी है परंत वह वहां से हीली नहीं है, दिल लेविस को गुस्ता आता है, वह काता है कि जब पुलिस आएगी तो तुम मुझे सब बता दोगे, लेडी अड उनका डेंसी परसान दिखाए देता है, वह काता है कि उसने किसी की आवाज नहीं सुनी, इंस्पेक्टर के आने की आवाज आती है, डेंसी अपनी पतनी के साथ या का कर चला जाता है, वह बहुत ठका हुए, इंस्पेक्टर आता है, वह काता है कि जब चोर आया होगा, तो तो उसने पैसों को कपड़ों में मेज में सूटकेस बेडाज में ढूटा होगा दिलेविस कहता है कि उसको पता है कि किस ने चोरी की है वह अंदाजा लगाता है कि डैंसी ने चोरी की है क्योंकि वह जानता था कि केंटमैन ने उसे सो डालर दिये हैं उसके और डैंसी की बाल करता है इंस्पेक्टर वहां से चला जाता है कि दिलेविश चुप रहे और कुछ ना कहें चोरी के तीन सब्तावाद लाड़ सेंट आर्थ विंसर गेनरल कैनिज और अगस्टस ड्रिज खेल रहे होते हैं लाड़ सेंट आर्थ उसको बताता है कि दिलेविश जॉकी क्लब का म सब्सक्राइब बनाया जाया जाया अगया उसको बताता है कि दिन्सि ने जो भूड़ी य दे हाची थी उड़ तसे हैं कैन्ट वायण को एक हजार डालर में मेची जा चुकी है अब अले मिक्स को पता चलता है कि उसको प्लब मेंबर नहीं बनाया गया दिर्मिस काता की डांसी छोरी कि जानिक उसको अपने आप क है लाज इसको चौर काता है और उसको पूर्ट में जाने जाने का ने क्या हुरि कि उसे वाजूर को देखा था पांड हो उसको सपोर्ट करता है क्योंकि उसका बैवार अपने साथियों के साथ अच्छा है विंसर उसको सपोर्ट करता है क्योंकि वह उसको बच्पन से जानता है अडेला और मार्गेरिट मावल को समझाती है कि उसको पोर्ट में डेंसी को सपोर्ट करना है डैंसी आता है और अडेला और मारगारेट चले जाता है डैंसी अपनी पत्नी से कहता है कि उसे यह जगह छोड़ कर नेरबोई चले जाना चाहिए उसकी पत्नी कहती है कि लोग सोचेंगे हम भाग गए हैं वह कहता है कि वह लोगों परवा नहीं करता है केस के सुरुवात हो जाती है और डैंसी को दोसी पाया जाता है डैंसी अपने घर पर अपने पत्नी को चोड़ी के बारे में बताता है इसी भी पुलिस आ जाती है उसकी पत्नी पुलिस को अपनी बातों मुल जाती है और वो कमरे में चला जाता है अंदर जाकर देखते हैं त बलत करके कितना परिसान रहता है और अपने परिस्थितियां से भागना भी चाहता है थैंक यू